Hi guys, welcome back to my channel. आज हम कवर करने वाले हैं astable multivibrator using triple five timer IC. ये one of the important topic है ट्रिपल फाइव timer IC का। मोनोस्टेबल या astable multivibrator से एग्जाम में हमेशा क्वेश्चंस आते हैं। तो इसके प्रीवियस video में मैंने मोनोस्टेबल multivibrator कवर किया था। आज हम astable multivibrator देखेंगे। अस्टेबल पढ़ने से पहले आपको ट्रिपल फाइव timer IC की block diagram पूरी क्लियर होनी चाहिए। अभी astable multivibrator आपने सेवन फोर वन IC में भी पढ़ा होगा, वो फ्री रनिंग multivibrator होता है। ट्रिपल फाइव timer IC को कोई भी एक्सटर्नल ट्रिगर की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे मोनोस्टेबल multivibrator में क्या होता था कि ट्रिगर देने पे ही स्टेट चेंज होती थी, अस्टेबल में ऐसा नहीं होता। astable multivibrator अपने आप से ही हाई लो हाई लो ऐसे होता रहता है। ओके, तो इसके लिए इसको फ्री रनिंग बोलते हैं। ओके, अभी हम इसका circuit diagram देखेंगे, वर्किंग देखेंगे और फिर waveforms देखेंगे। ये इसका circuit diagram है, बहुत सिंपल है। Pin number one is ground, then pin number eight is VCC. ये हो गया पावर सप्लाई का। फिर तीन पे हम आउटपुट ले रहे हैं। ये जो फोर्थ पिन होती है वो होती है रीसेट पिन। इसके अंदर जो फ्लिप फ्लॉप होता है उसका वो रीसेट पिन है, वो हमने वीसीसी को दे दिया है। ओके, वो एक्टिव लो होता है तो हमने वो वीसीसी को दे के रखा है। फिर यहाँ पे पाँच नंबर की पिन है, वो होती है कंट्रोल पिन। उसको यूज़ करते हैं हम आउटपुट की पल्स विड्थ मॉडिफाई करने के लिए। वो जब हम यूज़ नहीं करते तो उसको हम एक कैपेसिटर लगा के ग्राउंड में कनेक्ट कर देते हैं। ओके, फिर सिक्स्थ पिन और सेकंड पिन शॉर्ट सर्किट करके उसके नीचे कैपेसिटर लगा के ग्राउंड कर दिया है। फिर जो सेवेंथ पिन होती है वो होती है डिस्चार्ज पिन। उसके ऊपर एक रजिस्टर है और नीचे एक रजिस्टर है, आर ए और आर बी। ओके, ये पूरा जो कनेक्शन है वो ही सर्किट को ड्राइव करता है। उसका जो फ्री रनिंग ऑपरेशन है वो इन्हीं एक्सटर्नल कंपोनेंट्स के वजह से जनरेट होता है। तो ये सर्किट का ओवरव्यू था, हम इसका अभी डिटेल में वर्किंग देखेंगे। अभी मैंने यहाँ पे ट्रिपल फाइव timer IC के block diagram का कुछ पार्ट ड्रॉ किया है। ओके, ये जो रेड वाला पार्ट है वो है block diagram of triple five IC और ये जो ब्लू वाला है वो एक्सटर्नल, वो astable multivibrator का पार्ट है। ओके, तो अभी मैंने यहाँ पे सारे कनेक्शंस नहीं बनाया है। अगर मैं सारे कनेक्शंस बना दूँ तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड दिखेगी और आपको वर्किंग समझने में दिक्कत होगी। जैसे कि हमने पिन डायग्राम में देखा था, ये आर ए, आर बी और सी कनेक्ट कर दिया है। फिर इसका जो ये पॉइंट है वो जा रहा है सिक्स्थ और सेकंड पिन को। ओके, सिक्स्थ पिन मतलब थ्रेशोल्ड पिन, ये फर्स्ट कंपैरेटर का नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है और ये जो सेकंड पिन होती है ट्रिगर पिन, वो सेकंड कंपैरेटर का इन्वर्टिंग इनपुट है। ओके, ये ध्यान में रखना है। फिर यहाँ पे एक थ्रेशोल्ड लगा हुआ है टू थर्ड वीसीसी और एक यहाँ पे थ्रेशोल्ड लगा हुआ है वन थर्ड वीसीसी। ये सारा कहाँ से आया है वो हमने block diagram के video में ही समझ लिया है। ओके, फिर ये जो ट्रांजिस्टर होता है वो block diagram में यहाँ नीचे होता है, बट वो सेवेंथ पिन का कनेक्शन आर ए के पास है, इसलिए मैंने वो ट्रांजिस्टर ऊपर लिया है। ओके, फिर जो ट्रांजिस्टर का बेस है वो यहाँ से आता है, जो फ्लिप फ्लॉप का क्यू होता है वो ट्रांजिस्टर के बेस को जाता है और क्यू बार होता है वो हमारे आउटपुट में आता है।
फिर मैंने पिन नंबर फाइव का कनेक्शन नहीं दिखाया है और फोर का कनेक्शन नहीं दिखाया है, जो भी अननेसेसरी था वो मैंने यहाँ पे ड्रॉ नहीं किया है। अभी हम इसका वर्किंग समझते हैं। अभी कंसिडर करते हैं कि इसकी जो इनिशियल स्टेट है वो हाई है। ओके, हमें आउटपुट में वन मिल रहा है, मतलब क्यू बार वन है, क्यू ज़ीरो है। अभी ये जो क्यू है वो इस ट्रांजिस्टर के बेस पे जा रहा है। ओके, तो ये ट्रांजिस्टर अभी कट ऑफ रीजन में है, मतलब ये ट्रांजिस्टर ऑफ है, ओपन सर्किट है। ओके, तो अभी इस स्टेट में इस कैपेसिटर के पास चार्ज होने को पाथ है। ओके, तो इसके अक्रॉस वीसीसी लगा हुआ है, तो वो वीसीसी के टुवर्ड्स चार्ज होने लगेगा through R A and R B. Okay, तो ये जो कैपेसिटर है वो ऐसे धीरे धीरे चार्ज हो रहा है टुवर्ड्स वीसीसी। ओके, अभी ये जो पॉइंट है यहाँ पे जो वोल्टेज है वो है वीसी। ओके, यही वोल्टेज हमारा जा रहा है यहाँ पे। ओके, इस पॉइंट पे भी वोल्टेज है वीसी। अभी ये कंपैरेटर जो है वो नॉन इन्वर्टिंग कंपैरेटर है। ओके, तो अभी ये वीसी जब टू थर्ड वीसीसी को क्रॉस करने जाएगा तो इस कंपैरेटर का आउटपुट स्विच होगा। Okay, when VC is greater than two third VCC तब हमारा जो कंपैरेटर का आउटपुट है वो हो जाएगा वीसैट। ओके, तो इस कंपैरेटर ने आउटपुट दे दिया वन, तो ये आउटपुट गया फ्लिप फ्लॉप के सेट इनपुट पर, फ्लिप फ्लॉप सेट हो गया, फिर क्यू हो गया वन, क्यू बार हो गया ज़ीरो, फिर ये जो ज़ीरो है वो आउटपुट स्टेज में गया। तो पहले आउटपुट वन था मतलब हाई था, अभी आउटपुट ज़ीरो हो गया मतलब लो हो गया। अभी ये जो वीसी था वो तो सेकंड पिन वाले पे भी जा रहा था, बट इस कंपैरेटर को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये इन्वर्टिंग कंपैरेटर है। इसका आउटपुट तभी वन होगा जब आपका यहाँ का आउटपुट वन थर्ड वीसीसी से कम है। ओके, क्योंकि ये इन्वर्टिंग कंपैरेटर है, ऊपर वाला नॉन इन्वर्टिंग कंपैरेटर है। ओके, तो अभी क्या हुआ, अभी हमारा जो आउटपुट है वो ज़ीरो है। ओके, ये वन है, ये ज़ीरो है, ये अभी मैं फिर से ड्रॉ करती हूँ। सो क्यू वॉज वन और Q bar was zero. So Q bar गया आउटपुट में और हमारा आउटपुट हो गया लो। अभी ये जो वन है वो इस ट्रांजिस्टर के बेस पे जाएगा। ओके, ये वन ट्रांजिस्टर के बेस पे गया मतलब ट्रांजिस्टर सैचुरेट हो गया, ऑन हो गया और वो हो गया शॉर्ट सर्किट। जैसे ही ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट सर्किट हो गया तो इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज होने के लिए पाथ मिल गया। वो चार्ज हुआ था टू थर्ड वीसीसी तक, राइट। टू थर्ड वीसीसी के बाद ये कंपैरेटर वन हो गया था और आउटपुट स्टेज फ्लिप हो गई थी। अभी इसको डिस्चार्ज होने के लिए पाथ मिला तो वो आरबी के थ्रू, इस ट्रांजिस्टर के थ्रू ग्राउंड में डिस्चार्ज हो रहा है। ओके, तो इसका वोल्टेज कम हो रहा है, सो वीसी कम होते जा रहा है, होते जा रहा है, वो डिस्चार्ज होते जा रहा है। अभी ये जो इनपुट है वो जा रहा है पिन नंबर टू को, मतलब सेकेंड कंपैरेटर के इन्वर्टिंग पिन को। अभी मैंने बोला था जब आप वन थर्ड वीसीसी के नीचे इनपुट दोगे तब ये कंपैरेटर आउटपुट वन देगा। ओके, तो जब आपका कंपैरेटर घटते घटते वन थर्ड वीसीसी के नीचे आएगा तब नीचे वाले कंपैरेटर का आउटपुट हो जाएगा प्लस वी सैट, मतलब वन।
फिर ये गया इसके रीसेट को और इसने कर दिया फ्लिप फ्लॉप को रीसेट। फ्लिप फ्लॉप को रीसेट मतलब यहाँ पे आया ज़ीरो और यहाँ पे आया वन। तो ये जो क्यू बार है वो आउटपुट में गया। ओके, पहले हमारा आउटपुट था ऐसे, मतलब वन ज़ीरो था, अभी ये वन आ गया, फिर मतलब आउटपुट फिर से हाई हो गया, वन ज़ीरो वन हो गया, मतलब हम फिर से इसी पोजीशन पे आ गए। तो ऐसे आपका आउटपुट ऑसिलेट होते रहेगा। ओके, अभी वन के बाद तो वो पूरी स्टोरी रिपीट होने वाली है। अभी ये astable multivibrator का वर्किंग मैंने आपको शॉर्ट में ये ड्रॉ करके दिया है। सो इनिशियली जब astable multivibrator का आउटपुट हाई था, इसका मतलब Q ज़ीरो था और Q बार वन था। ये Q जाता है ट्रांजिस्टर को, तो ट्रांजिस्टर ओपन था क्योंकि Q ज़ीरो था। अगर ट्रांजिस्टर ओपन है तो कैपेसिटर को चार्ज होने के लिए पाथ है, कौन सा पाथ है? आर ए और आर बी वाला, तो वो चार्ज हो रहा है। तो वो चार्ज होते होते जब टू थर्ड वीसीसी को क्रॉस करेगा तब कंपैरेटर का आउटपुट हो जाएगा वी सेट। फिर फर्स्ट कंपैरेटर ने कर दिया फ्लिप फ्लॉप को सेट, तो आउटपुट हो गया Q इक्वल टू वन और Q bar equal to zero, तो आउटपुट हो गया लो। फिर ये जो Q1 था वो ट्रांजिस्टर के बेस पे जाता है, तो वो ट्रांजिस्टर को सैचुरेट कर देगा, ऑन कर देगा, तो वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। फिर ट्रांजिस्टर शॉर्ट सर्किट हो गया तो कैपेसिटर को डिस्चार्ज होने को पाथ मिल जाएगा। कैपेसिटर आरबी के थ्रू और ट्रांजिस्टर के थ्रू डिस्चार्ज होने लगेगा। बट डिस्चार्ज होते होते जब उसका वोल्टेज वन थर्ड वीसीसी के नीचे आएगा तब जो नीचे वाला कंपैरेटर है वो ऑन हो जाएगा, वो उस फ्लिप फ्लॉप को रीसेट कर देगा। तो फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट फिर से ज़ीरो हो गया और क्यू बार वन हो गया, तो क्यू बार ही हमारा आउटपुट होता है सर्किट का, मतलब हम फिर से हाई स्टेट पे आ गए। ओके, तो आपको समझ रहा है कि ये साइकिल कैसे वर्क कर रहा है, कैसे ये हाई से लो और लो से फिर से हाई ऐसे ऑसिलेट कर रहा है। तो ये डायग्राम से आपको दो मिनट में वर्किंग क्लियर हो जाएगा। आप ये डायग्राम एग्जाम के टाइम भी रेफर कर सकते हो। I will provide the link in the description. तो आपको इसका बेसिक फंडामेंटल वर्किंग अभी समझ में आया होगा। अगर अभी भी अनक्लियर है तो, तो वीडियो को थोड़ा पीछे स्क्रॉल करो और फिर से एक बार सुनो। अभी इसका waveforms देखते हैं। तो जैसे हमने वर्किंग में देखा था कि कैपेसिटर वन थर्ड वीसीसी से टू थर्ड वीसीसी तक चार्ज होगा, ना इसके ऊपर जाएगा और ना ही वो डिस्चार्ज होते होते वन थर्ड वीसीसी के नीचे आएगा। ओके, फिर जब ये चार्ज हो रहा है तब इसका आउटपुट था वन और ये जब डिस्चार्ज होगा तब वो ज़ीरो पे होगा। ओके, तो आपका जो चार्जिंग पीरियड है वो डिपेंड था आर ए और आर बी पे। ओके, और जो डिस्चार्जिंग पीरियड है वो डिपेंड है सिर्फ आर बी पे, क्योंकि वो सिर्फ आर बी से ही डिस्चार्ज हो रहा था, तब आर ए पिक्चर में था ही नहीं। ओके, तो ये टी सी मतलब चार्जिंग पीरियड और टी डी मतलब डिस्चार्जिंग पीरियड, इसका भी हम अभी इक्वेशन देखते हैं। तो चार्जिंग टाइम का इक्वेशन है zero point six nine R A plus R B into C. Okay, तो इसके इक्वेशन में आर ए और आर बी दोनों है और जो डिस्चार्जिंग पीरियड है वो है zero point six nine into R B into C. Okay, अगर हम टोटल टाइम देखें तो वो होता है zero point six nine R A plus two R B, क्योंकि दो बार आर बी है, इंटू सी। अभी ये सब कुछ डिराइव करके आया है।
बट एग्जाम में इसका डेरिवेशन नहीं आता है मोस्टली, आपको इसका वर्किंग पता होना चाहिए और इसके न्यूमेरिकल्स पता होने चाहिए। और न्यूमेरिकल्स के लिए ये इंपॉर्टेंट इक्वेशंस मैं बता रही हूँ। ओके, फिर इसका जो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस होता है वो होता है 1.45 upon R A plus two R B into C. Okay, इसका सिर्फ रेसिप्रोकल लिया है वहाँ पे। अगर आपको आउटपुट का टाइम पीरियड चेंज करना है तो आर ए, आर बी और सी चेंज करो, क्योंकि आर ए, आर बी और सी पे आपकी आउटपुट की टाइम पीरियड डिपेंड है। फिर इसका अगर आप ड्यूटी साइकिल निकालोगे तो ड्यूटी साइकिल का फॉर्मूला क्या होता है, charging time upon total time into hundred, तो वो सिंप्लीफाई करके ये आ जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट इक्वेशंस आपको ध्यान में रखने हैं। मैंने जो पूरा एक्सप्लेन किया उसके नोट्स भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। आई होप आपको astable multivibrator अच्छे से समझा है। अगर ये video आपको अच्छी लगी है तो इस video को लाइक करो, मेरे channel को सब्सक्राइब करो और मेरी पूरी प्लेलिस्ट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.